इसके अलावा लाड करजन इन सब का नाम आपने सुना होगा 1902 में यह विभाग स्थापित हुआ था यह इसको मैं कवर करूंगा हिस्ट्री वाले लेक्चर में सब्सीक्वेंटली आगे बढ़ते हैं देखिए प्याइबी कुछ न्यूज है इंपोर्टेंट है राम बाहु मालगी प्रबोधिनी थाने में यहां पर उद्गाटन किया तो राम चंद्र यह मालगी थे इनको राम बाहु भी बोलते थे यह महराश्ट्रा कराने वाले थे 1921 में का जन्म हुआ था वहाँ पिन्होंने किसानों और इन सब के लिए बहुत काम किया था तो भारती आर्मी के इससे पहले बाद निस उन्चार्श में बने थे इससे पहले सब जादतर ब्रिटिस कमांडर ही भारती आर्मी की चीफ हुआ करते थे क्योंकि 1947 से पहले तो भारत आ जाए नहीं था इसी के साथ आर्म फोर्स से स्वेटरन डे भी मनाया गया 14 जन्वरी को य यह दोजरच व्यद्ये पुछा गया है जो फर्मेशन होती उसकी फ्रैक्ट्रिंग में तो राजस्थान में इसका उत्पादन होता है आप यह रखेंगे है और डोलीक फ्रक्ट्रिंग ऑईल और अइन सेल गैस की उसमें इसका यूज होता है और कहा यूज होता है नाइट गौर गॉम इसको पूरा नाम इसका जो है G U A A G U E M गॉर गम है इसका जो सीड होता है वह सिंबियोटिक मतलब साथ-साथ की डिलेसिप में रहता है नाइट्रोजन फिक्सेंट बैक्ट्रीईलिया के साथ में तो क्रॉप रोटेशन में इसका यूज होता है फसलों के चक्री करण में मतलब कि जैसे कुछ दिनों तक हम सीरेल्स बतलब की दालों की खेती करते हैं क्यूं करते हैं कुछ चावल और गेहूं के बीच में क्योंकि जैसे मिट्टी की उपजाऊ चंता बनी रहे कि आख बडय है उसमें भी यह काम आता है गॉझक नि यह प्र्यार अंग दो चनि शाहिए और च्टायल पेपर और फ्लोटेशन और सबसे इंपर्टन जो बात थी कि यह हाइड्रोलिक फ्रक्चरिंग सेल गैस सेल गैस का इसमें सरवाधी उत्वाधन कोन करता है युनाइटिर स्टेट ऑफ अमेरिका आप याद रखेंगे राजस्थान में गौर सीड का बहुत ज्यादा आजकल प्रचलन चल रहा है आगे बढ़ें देखें एंसी डी एक्स की बा दो और प्रवड़ी में इतना दाम देंगे तो वो प्राइस को बढ़ता है घरता है तो हम क्या कर सकते हैं उसको बेच सकते मुनाफ़ा कमा सकते हैं और लेकिन इसमें है किसान को प्त экsan को तरफ पैसा देना ही पड़ई है तो यह क्या करता एंसलिक अजय क्手 सब्सक्राइब वह करता है यह सिर्फ वहर나 जो ऐसा सी एडिकेंदική प्रिक सब्सक्राइब करता है यह ये अगरी कल्च exclusively सब्सक्राइब करता है प्रेषीस में सिना होते हैं छोना है चांती ho और महीं में बढ़ सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगे βड़ते हैं कि और टैंटी करते हैं कि यह थैuite फार्मर प्रोडिशेठी वहीं करते हैं कौन small and marginal farmers का करता क्या है यह पतार लगाता है देश्मेंट technology input Market तो फार्म को प्रोर्द्यूसर उग्नाज़ाइश याद रखेंगे हैं पहले बात यह भारत सरकार के कोई संस्था नहीं है यह सोसाइटी के तहत रेजिस्टर्ड है गवर्न कौन करता है इसको डिपार्टमेंट आफ अग्री कल्चर और कोपरेशन अंडर मिनिस्ट्री ऑफ अग्री कल्चर तो आप यह याद रखेंगे फार्मर प्रोडूसर और किसी मंत्राले के अंदर कोई सं सोसाइटी है किसी भारत सर्गार कोई डिपार्टमेंट नहीं है आप इसको याद रखेंगे सोसाइटी है यह डिपार्टमेंट आफ अग्री कल्चर के अधिन यह भी इंवेस्ट्मेंट टेक्नॉलजी मार्केट इन सब के बारे में जानकारी करता है और यह ऐज एंबी की इंच्छा ने आपर देल यहां यहां पर लिखी हुए लेकिन मुख्ष डीटेल यही है कि यह नॉन-बैंकिंग फिनेंशल इंस्टेऊचन के तहत दर्ज है और वी पोग्ए में इसकी में व्यांगे फूटन यूनाइटे नेशन की ये संस्था है सईयुकत राष्ट की इसका मुख्याल है रोम इटली में है यह बिल्कुल पोटेंशियल कुश्चन है सारा पुछा जा सकता है इटली में इसका मुख्याला है यह युनाइट नेशन की स्पेसिलाइज देजनसी है आगे बढ़ता है करनाटका के एक स्रीहरी नटराज है वह बेस्ट स्विमर अभी डेजिनेट हुए है मतलब सबसे बढ़िया स्विम करने वाले कहां पर नेशनल एक्वार्टिक चैंपिय चलती है जैसे खेलो इंडिया स्कूल गेम्स उसमें नेशनल एक्वार्टिक चैंपियंशिप 2017 बोपाल में हुई जिसमें बेस्ट स्विमर इसको बोला गया श्रीहरी नटराज कहां कहां करनाटका के प्रस्ण पूछा सकता है यूपी जो आरो का एक्जाम आ रहा है उसमें बच्चों को एक ले करते हैं शोर पे कहां पर ज्यादा तर उडिसा के गंजम जिले में ज्यादा करते हैं रुशी कुल्या रिवर है और आंध प्रदेश के तट पर भी करते हैं इस प्रॉसेस को कहते हैं अरिबादा आप यह प्रॉसेस याद रखेंगा अरिबादा और भ कि 2018 का पूरुछ का होकी वर्लड कफ की महिलाओं का होगा ऌर इंप इप कि आप याद रखिए कि पुरुसों का हौकी का वर्ल्ड कप 2018 वह भारत में होगा और महिलाओं का हौकी वर्ल्ड कप कहां पे होगा 2018 का लंदन इंग्लाइंड में यह आप याद रखें और एक चोटी सी खबर थी इंडियन एर फोर्स ने अभी साथ हो समिट का अपना अविष्यू की साथ सबसे उची चोटियां है अलग-अलग continent की उनको स्केल किया तो हम जटके में जल्दी से देख लेते हैं कि सबसे उची चोटी है अकांका गुगा आप याद रखेंगे मांट मकिनले मांट मकिनले नौर्थ अमेरिका की सबसे उची चोटी है मांट किली मंजारो मांट किली मंजारो आप याद रखेंगे इसका तो देश भी याद कर लिए कई बार पूछा जा चुका है देश किसमें है तंजानिय में कि मांट एलब्रस यूरोप की सबसे वुची चोटी है कहां पे रसिया में अब रस्य रशिया के दो पर्ट कुछ जापान के हैं आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत के कौन सा रिसाच इस्टेशन दच्छेडी धुरूब पर है और आस्ट्रेलिया और आस्ट्रेलेसिया इसको एक्चली ओस्निया भी बोलते हैं जिसमें आस्ट्रेलिया न्यूजियले न्यूगिन यह सब क और आज शाम को करीब 10 बजे के असपास लेक्चर अप्लोड होगा जिसमें हम हरपा सब्यता से रिलेटेड और बुद्धिजम असोका इन सब से रिलेटेड जो आज ख़बरें आई है असोक और चीनी यात्रियों से संबंधित यह हम रिवाइस करेंगे आशा है कि आप आप चाहे जीतना आपका लेक्चर ले ले आपका सेलेक्शन बहुत मुश्किल है मैं अभी चाहता हूं कि यह साम ऐसी बात बोल रहा हूं लेकिन आप जान लीचे अपर सेल्फ स्टेडी नहीं है तो सेलेक्शन मुश्किल है थैंक्यू सो मच